बालों को तेजी से लंबा और घना कहने का सबसे आसान उपाई यही है नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका रोगा नुसार में एक और इंपोर्टेंट वीडियो के साथ है दोस्तों चमकदार बालों के साथ साथ हर कोई लंबय और मजबूत बाल रखना चाहता है लेकिन आजकल हर कोई बालों के जढ़ने की समस्या से परिसान है व्यस्त जीवन सैली, प्रदूसर और ऐसे उत्पाद जो आपके बालों को खराब करते हैं आदि बाल जढ़ने के कारण होते हैं अगर आप लंबे बालों की समस्या के लिए प्रभावी, सुरचित और आसान तरीका अपनाना चाहते हैं तो ये वीडियो आपकी बहुत मरत करते का हर महिला की चैहत होती है घने और लंबे बाल इससे महिलाओं की खूपसूर्ती के साथ साथ आतम विश्वास भी बढ़ता है आज कल तराव का स्तर बढ़ने और प्रदूसर के कारण बालों की जढ़ने की समस्या आम हो गई है कुछ लोग बालों की ग्रोथ और इनके जढ़ने की समस्या से छुटकारा पाने के लिए चिकित्सक से भी सला लेते हैं चिकित्सकी परामर्स के अलावा आप कुछ घरेलू उपायों से भी अपने बालों की देख भाल कर सकते हैं लेकिन बालो को लंबा और घहना कहना इतना आसान नहीं है, इसलिए आज हम आपको इस वीडियो में कुछ ऐसे घरे लुपाए बताने जा रहे हैं, जिसे अपना कर आप अपने बालों को तेजी से लंबा और घाना कर सकेंगे लेकिन इसके लिए आपको वीडियो पूरी देखने होगी क्योंकि हम नहीं चाहते कि आपसे कोई भी खास जानकारे छुटे और आपके लंबे बालों का सपना अधूरा रह जाए तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें दोस्तों हमारे वीडियो को लाइक कना ना भोलें इससे हमारा मोटिवेशन अप होता है साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन दवाने के साथ ही आउल नोटिफिकेशन को जरूर आन कर लें ताकि जब भी मैं नए वीडियो अपलोड करूँ तो उसका नोटिफिकेशन आपको आपके मोबाइल पर मिल जाए इसके लिए आउल नोटिफिकेशन को जरूर सेलेक्ट करें नमबर एक है इसके लिए आप प्याज को अच्छे से पीस लें और उसका रस निकाल लें फिर प्याज के रस से 10 मेर तक अपने बालों में मसाज करें और फिर आदे घंटे तक अपने बालों में इसे लगा रहने देँ और फिर को अच्छे से शेम्पू कर लें UKãy नंबर दो मानते हैं कि बालों को मुंए पुन सुगर अर॥ाध चीनी मिलाना चाहिए जब आप सेंपू में चीनी मिलाकर अपने बालों में लगाते तो सर की सफाई ठीक से होती है डेली सेंपू में सूगर मिलाने से बालों के पास की मित तोचा आसानी से हड़ जाती है इस तरह सेंपू करने से बालों में डेंटर्फ की समस्या नहीं होती नहाने के पहले एक चमच चीनी को सेंपू में मिलाकर लगाना चाहिए ध्यान रहे कि हाथों को तेजी से दबा कर ने रगड़ें हलके हाथ से ही बालों में इसे लगाएं नमबर तीन दही जी हां दूस्तों दही और अंडा बाल लंबे करने के तरीकों में से एक बहुत ही अच्छा उपाय है दही में पाया जाने वाला एशीर बालों के रोम को खोल कर जड़ों से मैल को निकालते हैं और अंडे में पाया जाने वाला पोसकत्तों जैसे प्रूटीन, आइरन, सलफर, फासफोरस जस्ता और सेलेनियम आदि से इसे बालों को पोसर मिलता है जिससे बाल लंबे और चमकदार बनते हैं इसके लिए आप दो अकच्चे अंडे लेकर उसमें दो बड़े चमच दही मिला लें अब इसे बालों में लगा कर एक घंटे के लिए छोड़ दें अब हलके गुन-गुने पानी से बालों को धोलें हपते में एक बार इस उपाय को जरूर आजमाएं जिया दोस्तों स्किन केर में गुलाब जल का सबसे ज़्यादा उपयोग किया जाता है हेर एक्सपार्ट से मानते हैं कि बालों का रुखापन दूर करने के लिए गुलाब जल का उपयोग सबसे अच्छा प्राकृतिक उपाय है सैंपू में गुलाब जल मिलाना बहुत आसान है बाल धोने से पहले सैंपू और गुलाब जल को एक साथ मिलाकर पेश्ट बनाकर लगाना चाहिए हेयर फॉल रोकने के साथ गुलाब जल बालों को लंबा कहने में मदद करता है जो लोग बार बार डेंडर्व से परिसान होते हैं उनके लिए भी गुलाब जल फायदेमद होता है नमबर पांच आवला जिया दोस्तों आवला भी बाल लंबे कहने के घरेलू उपाये में से एक सबसे अच्छा उपयोगी तरीका है जिसके फायदों के बारे में आपने अपने बड़े बुजूर्गों से जरूर सुना होगा बिटामिन सी से भरपूर आवला फैटी एसिट से भरा होता है जो बालों की ग्रोथ को बढ़ाता है इसके लिए आवले के रस या इसके पाउडर को नीबू के रस में मिलाकर अपने बालों की जड़ों में लगाएं आवला बालों को जड़ से मजबूत बनाता है और इसके उपयोग से बाल छड़ना कम हो जाते हैं और घने होने लगते हैं